भौगोलिक सूचना तंत्र सर्वप्रथम कैनेडियन श्रीमान रोजर टाॅमलिनसन द्वारा प्रस्तुत किया गया, जिन्हें कृषि भूमि विकास हेतु सूचना तंत्र का जनक भी कहा जाता है। श्रीमान इयान मैकहर्ग के डिजाइन विथ नेचर रचना के भूमि प्रयोग क्षमता विश्लेषण से सर्वप्रथम इसकी नींव पड़ी। इसके अंतर्गत सूचना को अधिग्रहीत, संरक्षित, परीक्षित, संयोजित, हेरफेर, विश्लेषित एवं प्रदर्शित किया जाता है। अधिकांश भौगोलिक सूचना तंत्र की परिभाषाएं सूचना, साॅफ्टवेयर, हार्डवेयर, निष्कर्षण एवं प्रदर्शन आदि पर जोर देते हैं। किबोर्ड, मानिटर, केबल, डिजिटाइजर एवं स्कैनर भौगोलिक सूचना तंत्र के हार्डवेयर कहे जाते हैं। वेब जी आई एस में एक सर्वर एवं उपभोक्ता होता है। एक एक्सेल शीट जो ग्राम नाम, जनगणना, क्षेत्र, समय अंतराल आदि को सूचित करती है, गुण एटरिब्युट सूचना कहलाती है। एटरिब्युट सूचना का प्रबंधन एवं हेरफेर डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम द्वारा किया जाता है। स्थानिक विश्लेषण विस्तृत एवं बहुल जटिल सूचना के गवेषणा पर निर्भर होता है। पोस्टल कोड स्थानिक सूचना का एक उदाहरण है। भुवन द्वारा भारतीय भौगोलिक सूचना उदाहरणार्थ सैटेलाइट सूचना,मौसम संबंधी सूचना, वेक्टर सूचना आदि प्रदर्शित किया जाता है। भौगोलिक निर्देशांक पद्धति को एक पूर्ण अलंकृत भौगोलिक ग्रिड के जियोडेटिक डेटम सहसंयोजन की आवश्यकता होती है। जियोडेटिक डेटम वस्तुतः एक संदर्भ निर्देशांक है, जो कि जियोइड से नियंत्रण बिंदुओं द्वारा जुड़ा होता है। भौगोलिक ग्रिड में पृथ्वी पर एक लघ्वक्ष दीर्घवृत्तीय आकृति अनुमानित कर प्रतिच्छेदनों को कार्तीय निर्देशांक प्रणाली पद्धति द्वारा दर्शाया जाता है। इसके हेतु पृथ्वी केंद्रक, पृथ्वी स्थायी निर्देशांक प्रणाली एवं एक एफाइन ट्रांसफॉर्मेशन की आवश्यकता होती है। पृथ्वी केंद्रक पृथ्वी स्थायी निर्देशांक पद्धति को कोणीय इकाई मापन एवं एक प्रमुख याम्योत्तर की आवश्यकता होती है। एफाइन ट्रांसफॉर्मेशन आत्मीय परिवर्तन अक्षांश देशांतर पद्धति के हेतु सीधी रेखा, गोलाभ एवं दीर्घवृत्तीय के अंतर्गत सुचारू रखने का प्रयास करता है। स्पष्ट है कि पृथ्वी एक लघ्वक्ष परिक्रमण दीर्घवृत्तीय आकृति अनुसार है।
जब गोलाभ के तीनों निर्देशांक बराबर ना हो तो एक दीर्घवृत्तज्ञ इलिप्साइड कहा जाता है तथा जब दो अक्ष बराबर हो तो स्फेरॉइड या परिक्रमण दीर्घवृत्तज। इसमें अगर ऊर्ध्वाधर अक्ष अन्य दोनों अक्षों से बड़ा हो तो प्रोलेट स्फेरॉइड एवं जब ऊर्ध्वाधर अक्ष दोनों अक्षों से छोटा हो तो ऑबलेट स्फेरॉइड या लघ्वक्ष गोलाभ होता है।